हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप सभी लोग के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी के बारे में शेयर करने वाले हैं। ये जो खबर है उन सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग भी भारत से जर्मनी के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं। आपको बता दें कि जर्मनी की गवर्नमेंट ने भारत में कोरोना वायरस के केसेस बढ़ने के बाद भारत को रिस्क की कैटेगरी में रख दिया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जर्मनी की गवर्नमेंट की तरफ से दुनिया के उन्नीस देशों की नई लिस्ट जारी की गई है जिनको कि हाई रिस्क कैटेगरी का बताया गया है और इस लिस्ट में भारत का भी नाम शामिल है। अब जो लोग भी भारत से जर्मनी के लिए ट्रैवल करके जाएंगे उन सभी लोगों को फुली वैक्सीनेटेड होने के साथ साथ कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट भी लेकर ट्रैवल करना पड़ेगा। इसके साथ साथ जर्मनी में जाने के बाद उनको दस दिन वहां पर क्वारंटीन में भी रखा जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये एक बुरी खबर है। यहाँ पर जर्मनी और भारत के बीच में एयर बबल्स के तहत फ़्लाइटों को काफ़ी लंबे समय से ऑपरेट किया जा रहा है, लेकिन अब यहाँ पर जो लोग भी भारत से जर्मनी के लिए ट्रैवल करके जाएंगे उनको सारे नियमों का पालन करने के साथ साथ क्वारंटीन का भी नियम अब एप्लीकेबल होगा।